नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके YouTube channel top trending GK में। दोस्तों, इस वीडियो में देखने वाले हैं आपके लिए एक सेंट्रल रिक्रूटमेंट है जिसके फॉर्म जनवरी 2024 से कंटिन्यू होने वाले हैं। ये है ट्वेल्थ पास के लिए केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली में जो Delhi subordinate service selection board की तरफ से आप कह सकते हो DSSSB LDC की रिक्रूटमेंट है। इसमें टोटल रिक्तियां हैं दो हज़ार तीन सौ चौवन। इसका विस्तृत विज्ञापन अपन देखने वाले हैं। क्या योग्यता तो यहाँ पर ट्वेल्थ पास है ही है, साथ ही साथ इसमें एलडीसी की है तो टाइपिंग भी चाहिए रहती है। प्रीवियस ईयर में जो इसका पेपर हुआ था उसमें क्या Cut off गई थी और इसमें आरक्षण का क्या नियम है, एक कोर्ट ऑर्डर भी बताऊंगा जिसमें एस सी एस टी के आरक्षण के रिगार्डिंग बात की गई है, क्योंकि ये केंद्र शासित प्रदेश की भर्ती है तो अदर स्टेट वाले यहाँ पर एलिजिबल है और उनको आरक्षण भी मिलेगा। लेकिन ध्यान रखना ओबीसी के लिए कुछ अलग नियम है यहाँ पर, वो भी देखेंगे कि ओबीसी को आरक्षण मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा और एससी एसटी के लिए क्या नियम कहते हैं। आरक्षण के बारे में डिटेल में बात करेंगे, क्योंकि जब भी DSSSB की रिक्रूटमेंट आती है आरक्षण एससी एसटी वाले कैंडिडेट बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज होते हैं। और इसका क्या विस्तृत Syllabus क्या है, Exam pattern क्या रहेगा, कितने टीयर में एग्जाम होगा और यहाँ पर एग्ज़ाम कहाँ पर होगा, क्योंकि दिल्ली बेस्ड रिक्रूटमेंट है, इसमें आपकी सर्विस दिल्ली में रहने वाली है, जो केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली है वहाँ पर ये एलडीसी पोस्ट ज़्यादातर इसमें जो दो हज़ार तीन सौ चौवन जो रिक्तियाँ हैं ना उसमें एलडीसी की रिक्तियाँ सबसे अधिक हैं। और प्रीवियस ईयर में इससे पहले जो दो हज़ार तेईस में एक रिजल्ट आया है इसी DSSSB का एलडीसी का, उसकी क्या Cut off गई थी, उसमें कितनी रिक्तियाँ थी वो भी बात करेंगे। एग्जाम जैसे दिल्ली बेस्ट है तो यहाँ पर दिल्ली में ही इसका एग्जाम होने वाला है, ये पहले ही क्लियर कर देता हूँ, बाकी विज्ञापन में और बता दूंगा। एग्जाम कंडक्टिंग एजेंसी कौन लेगा, क्योंकि यहाँ पर एग्जाम ऑफलाइन होगा या फिर ऑनलाइन होगा, कितने टीयर में एग्जाम होगा वो भी बात करेंगे। और टाइपिंग टेस्ट जो होगा उसमें कितने गुना अभ्यर्थी है वो क्वालिफाई किए जाएंगे एग्जाम के बाद। तो इस रिक्रूटमेंट के बारे में सारी जानकारी यहाँ पर, ये जो विज्ञापन आपको दिख रहा है ये बाईस दिसंबर को आया है। वीडियो थोड़ा लेट हो जाए लेकिन जब क्रिस्टल क्लियर जानकारी मेरे को मिली है, बहुत ही बड़ा ये नोटिफिकेशन है, इसको पूरा पढ़कर मैं ब्रीफ आपके सामने रख रहा हूँ, जो पॉइंट आपको जानने आवश्यक है वो बात करेंगे। तो ये एडवर्टीजमेंट है DSSSB की तरफ से। DSSSB जब भी बोले तो आप कहेंगे ये Delhi subordinate service selection board की तरफ से रिक्रूटमेंट है, जिसके फॉर्म नौ जनवरी से स्टार्ट होंगे, नौ जनवरी दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट होंगे और इसकी लास्ट डेट है वो सात फरवरी दो हज़ार चौबीस है। तो सात फरवरी दो हज़ार चौबीस इसकी लास्ट डेट है और यही Cut off डेट है, यानी आपकी जो एज काउंट होगी वो सात फरवरी दो हज़ार चौबीस से होगी। आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो ट्वेल्थ पास चाहिए वो सात फरवरी दो हज़ार चौबीस तक होनी चाहिए। इसमें पोस्ट कितनी कितनी है तो आप देख सकते हो, यहाँ पर एलडीसी की पोस्ट है, लोअर डिवीजन क्लर्क है, Junior Assistant की इसमें पोस्ट है, Stenographer की इसमें पोस्ट है, इसके अलावा ग्रेड टू Stenographer की है, जूनियर Stenographer की हिंदी इंग्लिश की, lower division clerk cum typist की है, junior stenographer, stenographer and assistant grade first, ये सभी इतनी वैकेंसीज है। तो मेजर तौर पर यहाँ पर मैक्सिमम जो रिक्रूटमेंट है वो है आपके सर्विस डिपार्टमेंट में और ये पद है आपके Junior Assistant ग्रेड फोर का। टोटल सोलह सौ बहत्तर वैकेंसियाँ हैं Junior Assistant की, सोलह सौ बहत्तर।
तो ये एक केंद्रीय रिक्रूटमेंट है, कोई भी स्टेट का व्यक्ति कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल है फॉर्म भरने के लिए। और इसका Syllabus भी जो एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हैं उसके अनुरूप ही Syllabus है, तो आपको यहाँ पर फॉर्म ज़रूर डालना चाहिए। जब भी ये रिक्रूटमेंट की बात आएगी तो आपको ये Post Code ध्यान रखना है। आपका ये Post Code है आठ सौ दो ऑब्लिक तेईस है, ठीक है। इसमें जो काम रहता है वो एलडीसी का ही रहेगा, लेकिन अलग अलग डिपार्टमेंट में ये पोस्ट है। तो आप कहेंगे इतनी सारी पोस्ट है, मैं कहाँ पर अप्लाई करूँ, कौन सी पोस्ट के लिए मैं अप्लाई करूँ? तो आपको केवल एक ही आवेदन करना है। ये पोस्ट सभी आप इन सभी पोस्ट के लिए अवेलेबल हो, यानी यहाँ पर प्रेफरेंस आपसे प्रायोरिटी बढ़ाई जाएगी, कौन सी वैकेंसी को आप पहली वरीयता पर रखना चाहते हो, कौन सी पोस्ट को। तो ये सभी पोस्ट के लिए आप योग्य हो, एक तरीके से एक ही फॉर्म डालना है। इस प्रकार कंफ्यूजन में मत रहना कि कौन सी पोस्ट के लिए करें। तो इस प्रकार ये टोटल तेईस सौ चौवन पोस्ट है। कैटेगरी वाइज आप देखेंगे इन तेईस सौ चौवन में से आपकी यूआर की पोस्ट कितनी है, तो एक हज़ार चौहत्तर, ओबीसी की छः सौ सत्तर, एस सी एस टी की ये देख सकते हो टोटल ई डब्ल्यू एस मिलाकर तेईस सौ चौवन है। अब यहाँ पर आप कहेंगे इसकी क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, तो 12th पास की बात हो रखी है, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हो जो Junior Assistant की सबसे अधिक पोस्ट है ना, उसमें आप सभी के लिए अलग अलग पोस्ट के लिए, जैसे सर्विस डिपार्टमेंट में आपके रहेगी तो इसमें 12th पास रहेगी और टाइपिंग स्पीड आपकी 35 वर्ड पर मिनट इंग्लिश या फिर हिंदी, दोनों में से एक करनी है। हिंदी हो तो 30 वर्ड पर, पर मिनट, इंग्लिश हो तो 35 वर्ड पर मिनट आपकी कंप्यूटर पर टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए। यहाँ पर आपका स्किल टेस्ट लिया जाएगा। एग्जाम के बाद लगभग 10 गुना अभ्यर्थी क्वालिफाई होंगे स्किल टेस्ट के लिए, यानी टाइपिंग टेस्ट के लिए ध्यान रखना। लेवल टू की ये रिक्रूटमेंट है, यानी आपकी सैलरी रहेगी वो पे लेवल टू में उन्नीस हज़ार नौ से स्टार्ट होगी और फिर तिरसठ हज़ार इंक्रीमेंट लगते हुए दो सौ तक वो चली जाएगी। ग्रुप सी की रिक्रूटमेंट है, ध्यान रखना। और बात करें एज लिमिट की, जो सभी को जानना आवश्यक है, यहाँ पर 18 से 27 वर्ष के मध्य एज आपकी होनी चाहिए। क्या आप कहेंगे इसमें एज में छूट मिलेगी? बिल्कुल मिलेगी। किसको मिलेगी? अब जो दिल्ली के निवासी हैं उनको तो कैटेगरी वाइज छूट मिलती ही मिलती है, जैसे इसमें ओबीसी की तीन साल, एस सी एस टी के लिए पाँच साल। लेकिन जो आउट ऑफ दिल्ली निवासी हैं उनके लिए क्या नियम है वो देखते हैं। आगे बढ़े उससे पहले टेक्स्ट बुक की तरफ से एक बेहतरीन डील आपके लिए क्रिसमस वीक के ऑफर पर 28 दिसंबर से पहले यदि आप टेक्स्ट बुक पास लेते हो, विशेषकर पास प्रो, तो इसमें आपको भारी डिस्काउंट मिल रहा है अभी तीन सौ चौदह रुपये में। हमेशा टेक्स्ट बुक पास प्रो की प्राइस रहती है लगभग चार सौ उनचास में आपको डिस्काउंट के बाद मिलता है। अभी टीटीजी के कूपन कोड में आपको अच्छा खासा डिस्काउंट मिल रहा है, तीन सौ चौदह रुपये में टेक्स्ट बुक पास प्रो मिल रहा है। यानी ये ऑफर नेक्स्ट एक साल और इंतजार करने पड़ेगा इस ऑफर के लिए। और जब आप एक बार टेक्स्ट बुक पास प्रो ले लेंगे, यानी नेक्स्ट दो हज़ार चौबीस के जितने भी एग्जाम्स आएंगे सभी एग्जाम्स के मॉक टेस्ट आपको एक ही पास में मिल जाएंगे। जैसे ये अभी DSSSB का एग्जाम आया तो इनके मॉक टेस्ट भी अवेलेबल है, इनके प्रीवियस ईयर के पेपर भी यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, उनको मॉक फॉर्म में आप अटेम्प्ट कर पाएंगे, क्योंकि पास प्रो का मतलब है प्रीवियस ईयर के पेपर भी अवेलेबल है। इसके अलावा आने वाले एसएससी जीडी एग्जाम्स या फिर रेलवे एग्जाम्स, तो दो हज़ार चौबीस में जो भी एग्जाम आएंगे उन सभी एग्जाम्स के मॉक टेस्ट एक पास में, यानी सात सौ एग्जाम्स के मॉक टेस्ट कवर हो जाते हैं। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस क्रिसमस डे के अंतिम ऑफर का लाभ उठा सकते हो इस साल का टीटीजी के कूपन कोड यूज़ करके, क्योंकि साल दर साल टेक्स्ट बुक पास की प्राइस बढ़ती रहती है।
पहले ये पास 269 में मिलता था प्रीवियस ईयर में, अभी 314 है। नेक्स्ट आने वाले समय में नेक्स्ट ईयर में और प्राइस बढ़ जाएगी, तो उससे पहले इसका फ़ायदा उठा सकते हो टीटीजी के कूपन कोड। एक ही पास में एक साल में 640 प्लस एग्जाम्स के आपको मॉक टेस्ट मिल जाएंगे, क्योंकि ये कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपका रहने वाला DSSSB का भी, तो उसमें एग्जाम ओरिएंटेड मॉक टेस्ट रहेंगे प्रीवियस ईयर के आधारित। प्रीवियस ईयर वाले सेम टेस्ट आप यहाँ पर अटेम्प्ट करके अपनी एक्यूरेसी को बेहतर कर सकते हो, टाइम मैनेजमेंट अच्छा कर सकते हो। तो स्मार्ट वर्क के तौर पर आपको मॉक टेस्ट लगाना चाहिए। कम से कम वीक में 2-3 मॉक टेस्ट लगाकर उसको परखिएगा कहाँ पर आप गलतियाँ हो रही है, समय रहते उसमें सुधार करते हुए तैयारी करेंगे तो ज़रूर आपका सिलेक्शन होगा। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टीटीजी के कूपन कोड से चेकआउट कर सकते हो। तो अपन एज लिमिट वाले मुद्दे की बात कर रहे थे, 18 से 27 वर्ष हैं। जो भी यहाँ पर आप पोस्ट देख रहे हो, टोटल 14 टाइप अलग अलग डिपार्टमेंट में पोस्ट है। इसमें ट्वेल्थ पास है प्लस टाइपिंग है, सभी में ट्वेल्थ पास प्लस टाइपिंग है। स्टेनो वाले में थोड़ी अलग, आप जैसे स्टेनो की बात करें, ये सर्विस डिपार्टमेंट में स्टेनो के, तो इस स्टेनो में टाइपिंग अलग रहती है। स्टेनो पूरा अलग ही एक तरीके से लिपि है स्टेनो की, तो उसमें आपको शॉर्ट हैंड आप जैसे कहते हो उसकी स्पीड अलग है, उसकी प्रैक्टिस अलग चाहिए कि बहुत अच्छी खासी प्रैक्टिस मांगता है स्टेनो के लिए। और क्यों इसमें पोस्ट भी कम है, जो स्टेनो की करते हैं प्रैक्टिस उनके लिए यहाँ पर आप देख सकते हो स्पीड है 80 वर्ड पर मिनट है शॉर्ट हैंड में, और 40 वर्ड पर मिनट है वो इंग्लिश टाइप राइटिंग। तो यहाँ पर दोनों ही होगा, शॉर्ट हैंड भी होगा और इंग्लिश में भी आपकी स्पीड होगी 40 की, अदर में इंग्लिश में 35 की चाहिए, लेकिन स्टेनो में 40 की, क्योंकि स्टेनो में पे लेवल 4 की पोस्ट है, 25,500 से आपकी यहाँ पर पेमेंट स्टार्ट होता है। तो ये सभी में ट्वेल्थ पास हैं और टाइपिंग की चाहिएगा, और इसमें आपको प्रायोरिटी देनी होती है, वरीयता क्रम आप भरेंगे, कौन सी पोस्ट को आप वरीयता देते हो, और उसमें आपके देखा जाएगा Cut off क्लियर है तो कोई दिक्कत नहीं। अब ये पूरा एक एक करके जानते हैं, सारे डाउट आपके क्लियर करते हैं। अब यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो आपका सिटीजन ऑफ इंडिया है, यानी कोई भी भारत का नागरिक है ये फॉर्म डाल सकता है, चाहे आप दिल्ली के हो या फिर नहीं हो, फॉर्म आप यहाँ पर डाल सकते हो। और फिर यहाँ पर एजुकेशनल जो क्वालिफिकेशन है, यहाँ पर ट्वेल्थ पास है, और एज कब से काउंट होगी वो सात फेब 2024 जो लास्ट डेट है ना वहाँ से काउंट होगी। अप्लाई कैसे करना है तो सबसे पहले आपको DSSSB पर एक रजिस्ट्रेशन कराना रहता है, जो लाइफ टाइम एक बार रजिस्ट्रेशन होता है। जिन्होंने नहीं कराया तो उनके लिए पहले तो रजिस्ट्रेशन कराना होगा यहाँ पर, और रजिस्ट्रेशन कोई फ़ी नहीं है। रजिस्ट्रेशन होने के बाद यहाँ पर आप आवेदन कर पाएंगे। जैसे ही रजिस्ट्रेशन होता है उसके बाद आपको लॉगिन करके आवेदन करना होता है, वो भी इसी साइट से हो जाएगा। आवेदन आपके सात फेब लास्ट है, नौ जनवरी से स्टार्ट होंगे। और बात करें ऑल इंडिया लेवल की रिक्रूटमेंट है, सौ रुपये फॉर्म फी यहाँ पर लगने वाली है। एससी और जो शेड्यूल्ड कास्ट के हैं, शेड्यूल्ड ट्राइब के हैं और महिला कैंडिडेट है, उनके लिए P W B D, B W के लिए, पी डब्ल्यू बी डी के लिए कोई भी फॉर्म फी नहीं है। एस सी एस टी महिला कैंडिडेट के लिए नहीं है। You are O B C के लिए फॉर्म फी ज़रूर लगने वाली है यहाँ पर। अब मैं आपको रिजर्वेशन बेनिफिट बताता हूँ। जैसे यहाँ पर आप देखेंगे कि आपको S C S T O B C E W S P W B B D हैं, इनको रिजर्वेशन का लाभ मिलता है। और नीचे इसमें आप आएंगे थोड़ा और आपको जानकारी मिलेगी।
जैसे यहाँ पर एस सी एस टी, जैसे कि मैंने पूरा ये नोटिफिकेशन देखा, एस सी एस टी आप किसी भी स्टेट से हो, डिपेंड करता है कि आपका सेंट्रल एस सी एस टी का सर्टिफिकेट होना चाहिए। किसी भी स्टेट के आप एस सी एस टी हो, आपको फ़ायदा मिलेगा यहाँ पर रिजर्वेशन का एस सी एस टी का, ओबीसी को नहीं मिलेगा। ध्यान रखना, ओबीसी को नहीं मिलेगा। यहाँ पर आप देखेंगे ये अभी जो ओनली ओबीसी दे रखा, ओनली ओबीसी दिल्ली, सिर्फ जो दिल्ली के ओबीसी है ना, क्योंकि ये दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश के केवल दिल्ली के ओबीसी को तो फ़ायदा मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन अदर स्टेट के ओबीसी को यहाँ पर फ़ायदा नहीं मिलेगा। और बाकी यहाँ पर नियम क्या कहते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ नोटिफिकेशन में। लेकिन यहाँ पर देख सकते हो OBC outside candidate will be treated as unreserved candidate. जो बाहरी कैंडिडेट है ओबीसी के दिल्ली के अलावा, वो यूआर कैटेगरी में ही आवेदन करना। अदर देन आप बाहरी कैटेगरी और दिल्ली के अलावा अन्य राज्यों के निवासी हो, ओबीसी हो, तो आप यूआर से अप्लाई करेंगे और नॉन क्रीमिलेयर तो होने ही चाहिए ओबीसी जो भी हो, लेकिन आपको एज वगैरह का बेनिफिट नहीं मिलेगा यदि आप ओबीसी आउटसाइड दिल्ली के हो तो। और यहाँ पर आप देखेंगे जो भी दिल्ली के ओबीसी निवासी हैं उनको क्या होना चाहिए, एक तो ओबीसी सर्टिफिकेट है, किनके द्वारा जारी होना चाहिए, जीएनसीटी, जो दिल्ली का जीएनसीटी ऑफ दिल्ली के द्वारा ये जारी होना चाहिए ओबीसी सर्टिफिकेट। और जो बाहर के हैं यानी जारी कराने की क्या चाहिए, किसी भी एक मेंबर का पहले से ओबीसी सर्टिफिकेट बना हुआ उसके आधार पर हो सकता है, या फिर आठ नौ उन्नीस सौ तिरानवे के बाद आपकी फैमिली का कोई भी सदस्य है इससे पहले का, इससे पहले तिरानवे से पहले यदि दिल्ली में रहता हो तो उसका कोई प्रूफ है, उस केस पर भी आपका ओबीसी का बन जाएगा। बाकायदा बशर्त है कि आपका दिल्ली में रहना चाहिए उन्नीस सौ तिरानवे से पहले। इसके अलावा जो भी ओबीसी हैं वो अदर देन अदर स्टेट में काउंट होंगे तो वो अनरिजर्व में आ जाएंगे। आप कहते हो कि ओबीसी का तो यहाँ पर बिल्कुल क्लियर कर दिया, लेकिन एससी एसटी का क्या, यहाँ पर तो नहीं दे रखा है कि एससी एसटी वाले बाहरी स्टेट के एलिजिबल हैं, तो ओबीसी का तो इन्होंने दे दिया है, इसका मतलब ओबीसी वाले तो एलिजिबल है नहीं, एससी एसटी के एलिजिबल है इसलिए इन्होंने नहीं दिया है। तो आप कहेंगे इसका भी प्रूफ बताओ तो वो बता देता हूँ। फिलहाल यहाँ पर DSSSB की तरफ से 2021 में एक नोटिफिकेशन आया था, उसमें भी ये सारी टीचर वगैरह की पोस्ट थी और नीचे आप देखेंगे तो उसमें एलडीसी की भी पोस्ट थी, जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट कोष्टक में एलडीसी है, उसकी भी 278 पोस्ट थी। इसी प्रकार 2019 में भी एक रिक्रूटमेंट आई थी जिसमें पोस्ट थी आपके लोअर डिवीजन क्लर्क की, 27 वैकेंसी थी, उसमें भी आप सेम नियम आप देखेंगे। रिजर्वेशन बेनिफिट में यहाँ पर आप देख पा रहे हो the reservation benefit under S C S T shall admissible as per judgement. तो एस सी एस टी के लिए दो हज़ार नौ से 2009 से 2012 तक सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट आया था कि यदि केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली के रिगार्डिंग एक स्पेशल पिटीशन का जजमेंट था, कि कोई भी कैंडिडेट आउटसाइड ऑफ दिल्ली है और एस सी एस टी में आता है तो वो काउंट नहीं होगा एस सी एस टी में। 2009 से 2012 तक ये चला था, लेकिन 2012 में एक और पिटीशन दायर की गई यहाँ पर दीपक कुमार की तरफ से, और दोबारा एक नया जजमेंट निकल के आया 12/9/2012 को। उस जजमेंट में क्या निकल के आया कि जो भी कैंडिडेट आउटसाइड दिल्ली के हैं और एस सी एस टी के हैं तो उनको फ़ायदा मिलने वाला है। उसके पीछे में आपको जजमेंट ये आप उनका देख भी सकते हो कि एस सी एस टी इस जजमेंट पर आधारित है। तो जजमेंट बहुत बड़ा है, 30 पेज के आसपास कॉपी है, उसको मैंने पूरा पढ़ा और शॉर्ट में एक शॉर्ट नोट बनाया कि वो जजमेंट क्या कहता है। तो ये पूरा जजमेंट इस प्रकार प्रावधान करता है कि संविधान के स्पष्ट प्रावधानों के मद्देनजर केंद्र शासित प्रदेश केंद्र सरकार के प्रशासनिक नियंत्रण में है, यानी जो भी यूटी है वो केंद्र सरकार के नियंत्रण में है। नतीजतन राष्ट्रपति द्वारा अधिसूचित किसी भी अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति को संविधान के आर्टिकल 16 क्लोज 4 के तहत ऐसी जाति या जनजाति के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है और एक बार ऐसा हो जाने पर ऐसी जाति या जनजाति का प्रत्येक सदस्य जो उत्तर देता है वह विवरण सभी केंद्र शासित प्रदेशों में आरक्षण का लाभ पाने का हकदार होगा। यानी आप अदर स्टेट के हो और एस सी एस टी से आते हो तो राष्ट्रपति की जो लिस्ट है, यानी सेंट्रल एस सी एस टी में आपका सर्टिफिकेट हो, उस केस में आप केंद्र शासित प्रदेश में आरक्षण का लाभ पाने के हकदार होंगे। हालांकि राज्यों के मामले में संविधान के तहत अलग अलग प्रशासनिक व्यवस्था को ध्यान में रखते हुए ऐसी स्थिति लागू नहीं है। अब राज्यों में ऐसा केस नहीं है कि आप राजस्थान के निवासी हो और यूपी की भर्ती आई तो एस सी एस टी जो राजस्थान के वो यूपी में एलिजिबल हो। राज्यों में ऐसा नहीं होता, लेकिन केंद्र शासित प्रदेश में वो केंद्र के नियंत्रण में आता है, राष्ट्रपति के नियंत्रण में आता है। तो राष्ट्रपति की जो लिस्ट है एस सी एस टी की, उसमें आप उस किसी भी स्टेट से हो एलिजिबल रहेंगे। दिल्ली में विशेषकर केंद्र शासित प्रदेश में, इस प्रकार के पुदुचेरी केंद्र शासित प्रदेश में भी रिक्रूटमेंट में होता आ रहा है कि जो भी S C S T other than Puducherry के हैं वो एलिजिबल होते हैं, आरक्षण का लाभ मिलता है। इसी प्रकार दिल्ली में भी जब ये 2012 का केस निकल के आया, 2010 में पिटीशन आई थी, 2012 में जो निर्णय आया उसमें ये फैसला लिया गया। और आप कहेंगे ऐसा तो ओबीसी में भी होता है कि ओबीसी भी राष्ट्रपति की तहत केंद्र शासित प्रदेश में वो राष्ट्रपति की जो पूरी लिस्ट उसमें क्यों नहीं होता। हालांकि राज्यों के मामले में ये बता दिया। इसके अलावा आप देखेंगे ओबीसी के केस में, लेकिन ये पिछड़े वर्गों के सदस्य जो बैकवर्ड क्लास है ओबीसी वगैरह, उनको आरक्षण का दावा करने का कोई संवैधानिक अधिकार नहीं देता है। ऐसा आर्टिकल 16(4 का और आर्टिकल 341(1), 342 के तहत जारी राष्ट्रपति आदेश द्वारा नियंत्रित नहीं है। तो संविधान के इस अर्थ में किसी राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में पदों पर नियुक्ति के मामले में आरक्षण केवल ऐसी अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए किया जा सकता है जिसका उल्लेख उस विशेष राज्य के लिए राष्ट्रपति के आदेश से जुड़ी अनुसूची में किया गया है। ये पिछड़े वर्ग के लिए लागू नहीं होता इस प्रकार का राष्ट्रपति का आदेश, क्योंकि उसमें आगे और आर्टिकल 341, 342 का क्लॉज का हवाला दिया गया है। तो काफ़ी बड़ा ये जजमेंट है। और इसके बाद जो निर्णय हुआ कि 2012 के बाद जितनी भी रिक्रूटमेंट आई, जैसे एक 2013 की DSSSB की रिक्रूटमेंट, 12 के बाद 13 में एक रिक्रूटमेंट आई, वो भी एलडीसी की, उसमें स्पष्ट रूप से दे रखा था कि जो ये दीपक कुमार वाला निर्णय है, as per which S C S T candidate of other state या UT shall also be eligible for reservation. तो इस निर्णय के अकॉर्डिंग एस सी एस टी के जो अदर स्टेट के निवासी हैं वो भी एलिजिबल हैं। यहाँ पर स्पष्ट रूप से दे रखा था जैसे ही 2013 में आई, उसके बाद जो रिक्रूटमेंट आई उसमें स्पष्ट रूप से तो ऐसा नहीं दे रखा था, लेकिन उसमें ये दे रखा था कि इस निर्णय के अधीन होगा। लेकिन अब की बार जो आया उसमें एस सी एस टी के लिए ये भी नहीं दे रखा है और ये भी स्पष्ट रूप से नहीं बताएं कि एस सी एस टी वाले एलिजिबल नहीं होंगे। इसका मतलब ये कुछ कोर्ट का निर्णय है, एलिजिबल होने ही वाले हैं S C S T other state के भी एक तरीके से। तो ये बात तो क्लियर हो गई, यदि आप ओबीसी के हो उस केस में दिल्ली के ओबीसी निवासी ही एलिजिबल रहेंगे ओबीसी रिजर्वेशन के लिए। S C S T central certificate बना लेना, आप एलिजिबल रहेंगे किसी भी स्टेट को इस एलडीसी वाली रिक्रूटमेंट के लिए। और आप कहेंगे इसमें Exam pattern क्या है, तो किस टाइप से एग्जाम होंगे, क्योंकि एक डाउट निकल के आ रहा है एग्जाम ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा, कितने टीयर में होगा, क्योंकि यहाँ पर इन्होंने टीयर वन दे रखा है। ऐसा क्यों किया, टीयर वन लिखा है, टीयर इसका मतलब क्या दो टीयर में होगा, ऐसा नहीं है। टीयर यहाँ पर आप देखेंगे DSSSB will conduct one tier exam. अब यदि दो टीयर में एग्जाम होता ना तो वो लिख देता टू टीयर एग्जाम, ऐसा लिखा भी है कहाँ पर, जैसे ये दो नोटिफिकेशन इन्होंने साथ साथ एलडीसी का भी 22 दिसंबर को और एक और नोटिफिकेशन है जो कि 22 दिसंबर को हॉर्टिकल्चर का सेक्शन ऑफिसर का जारी किया है, उसमें दो टीयर के एग्जाम है तो उन्होंने स्पष्ट रूप से लिखा है D S D triple S B will conduct two tier exam. उसमें टीयर वन भी होगा, टेक्निकल टी वन भी होगा और दो टीयर, टीयर टू भी यहाँ पर होने वाला है, यानी टू टीयर में होगा जिसमें टेक्निकल टी वन का अलग है और सेक्शन ए सेक्शन बी दो अलग अलग, ये टीयर टू का अलग है। लेकिन यहाँ पर इन्होंने दे दिया वन टीयर एग्जाम, यानी केवल एक टीयर में ही एग्जाम होगा और उसमें सेक्शन बी है ही नहीं, यहाँ पर केवल एक ही सेक्शन ए ही है। और टीयर वन एग्जाम जो जनरल का होने वाला है, दो घंटे का एग्जाम है, 200 एमसीक्यू के सवाल होंगे और इसमें आप देखेंगे पूरा Syllabus मैं आपको बता देता हूँ, 200 सवाल 200 मार्क्स का रहेगा और दो घंटे का रहेगा, यानी 200 सवाल 120 मिनट है, समय कम है, सवाल ज़्यादा है, एक सवाल एक मार्क्स का है तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको प्रैक्टिस करनी है। सवाल में जीके के 35 सवाल 35 मार्क्स के रहेंगे, इसका Syllabus बता दूंगा। मेंटल एबिलिटी और रीजनिंग के कितने हैं, 35 सवाल 35 मार्क्स के। Numerical ability data interpretation maths के कितने हैं, मैथ्स के 35 सवाल 35 मार्क्स के। हिंदी के कितने हैं, हिंदी व्याकरण वगैरह के 35 सवाल 35 मार्क्स। इंग्लिश व्याकरण के भी 35 सवाल 35 मार्क्स। ऐसा नहीं है एसएससी की तरह हिंदी इंग्लिश ऑप्शनल है, कोई भी एक करो, ऐसा नहीं है, दोनों ही आपके रहेगा। और क्या है, और आपका कंप्यूटर है, इंटरनेट कंप्यूटर है 25 मार्क्स। तो यहाँ पर क्या Syllabus चेंज हुआ, बिल्कुल पैटर्न चेंज हुआ है। इससे पहले जितनी भी रिक्रूटमेंट हुई है एलडीसी की DSSSB की तरफ से, उसमें कंप्यूटर का था ही नहीं, उसमें प्रत्येक के 40-40 क्वेश्चंस थे। अब की बार 35-35 करके कंप्यूटर में 25 ऐड कर दिए, यानी यहाँ पर पहले तो 40-40 के 5 सेक्शन थे, टोटल 200 क्वेश्चन 200 मार्क्स के थे। यानी अब की बार मार्क्स और क्वेश्चन तो सेम है, लेकिन सवाल कुछ कम करके कंप्यूटर के 25 और ऐड कर दिए है, तो ये एक अलग पैटर्न देखने को मिला है।
एग्जाम हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में आएगा। ये ज़रूर है कि इंग्लिश का जो पेपर होगा वो तो इंग्लिश में ही आएगा। और मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स नीचे दिए गए हैं। नेगेटिव मार्किंग कितनी है तो 0.25 मार्क्स कटेंगे, यानी एक मार्क्स मिलेगा, गलत हुआ 0.25 कटेगा तो एक चौथाई यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग है। और ये जितने भी पोस्ट है ना, इसमें आपको पोस्ट प्रेफरेंस भराई जाएगी। कब भराई जाएगी? जब डोजियर के लिए आपको कॉल किया जाएगा। जैसे ही आपका सिलेक्शन होता है उसमें आपका पहले अभी फॉर्म में डोजियर नहीं भराया जाएगा। सिलेक्शन जैसे ही एग्जाम होगा उसके बाद आप यदि शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे स्किल टेस्ट के लिए, उस केस में आपको डोजियर भराया जाएगा और उस डोजियर में आपका देखा जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। यहाँ पर एक तरीके से ये डॉक्यूमेंट अपलोड करने होते हैं, उसमें आपको पोस्ट प्रेफरेंस देनी पड़ेगी। ये सभी कौन सी पोस्ट को आप वरीयता देते हो, उसमें पोस्ट में आपकी अच्छा स्कोर आया, उसकी Cut off क्लियर की तो वो पोस्ट मिल जाएगी। यानी सभी पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हो, आपको पोस्ट प्रेफरेंस देनी है। यदि आपने नहीं दी पोस्ट प्रेफरेंस डोजियर में, उस केस में वो अपने अकॉर्डिंग आपको डाल देंगे पोस्ट में। अब सिलेक्शन का मोड क्या है, तो यहाँ पर आप सिलेक्शन के मोड देखेंगे ना, तो इन्होंने स्पष्ट कर दिया है कि आपका ऑनलाइन एग्जाम होगा। ये डाउट क्लियर कि आपका एग्जाम ऑफलाइन होगा या फिर ऑनलाइन होगा। मैं आपको बता दूं, लगभग 2017-18 से जितने भी DSSSB के एग्जाम हो रहे हैं सारे ऑनलाइन हो रहे हैं, सारे ऑनलाइन हो रहे हैं। विशेषकर 19, 20, 21 के जरूर देखें, सभी ऑनलाइन एग्जाम ही हो रहे हैं DSSSB के। यहाँ पर भी CBT exam, computer based आपका एग्जाम होगा, एक से ज़्यादा पारी में होगा तो नॉर्मलाइजेशन आपकी होने वाला है। कोई सवाल डिलीट होता है तो सेम 200 मार्क्स के आधार पर, जैसे एक सवाल डिलीट हो गया ऐसा नहीं 199 मार्क्स के आधार पर प्रोरेटेड कर देंगे। यदि किसी कैंडिडेट के 199 में से इतने आ रहे हैं, 200 में से कितने आएंगे, तो प्रोरेटेड वो मार्क्स एक तरीके से यहाँ पर कर देंगे। अब यहाँ पर मिनिमम कितने मार्क्स चाहिए, तो मिनिमम जनरल ईडब्ल्यूएस के लिए 40 परसेंटेज, ओबीसी के लिए 35 परसेंटेज, एससी एसटी के लिए 30 परसेंटेज, ओबीसी विशेषकर दिल्ली वालों के लिए, एससी एसटी सभी राज्य एलिजिबल है। तो इतने मार्क्स को आपके आने ही चाहिए। हालांकि इससे ज़्यादा ही रहती है Cut off, सत्तर पचहत्तर परसेंटेज आसपास रहती है, पचहत्तर अस्सी के आसपास। पिछली बार मैं बता दूंगा Cut off कितनी रही थी, इससे तो ज़्यादा ही रहेगी, लेकिन ये आपके आना चाहिए, ये है। अब इन्होंने कहा एक और डाउट निकल के आया कि यदि किसी के समान मार्क्स है तो क्या होगा, तो इन्होंने कहा कि candidate securing more marks in subject specific section, section B. अब सेक्शन बी में जिनके ज़्यादा मार्क्स होंगे उनको मेरिट में। आप कहेंगे सेक्शन बी था ही नहीं, यहाँ पर तो केवल अपना तो सेक्शन ए ही है, सेक्शन बी है ही नहीं। तो ये वाला जो इन्होंने एज इट इज़ चिपका दिया है, पहले जितने भी एक साथ आता था, पिछला जो भी रिक्रूटमेंट आई थी ना, सभी पोस्ट की एक साथ थी, टीचर की भी थी, एलडीसी की भी थी, इंजीनियर वगैरह, तो उसमें क्या था, सेक्शन ए सेक्शन बी दो थे, तो उसमें वो सेम नियम था, तो इन्होंने सेम नियम लिख दिया कि सेक्शन बी, सेक्शन बी जिसका होगा टीयर टू होगा, यहाँ पर टीयर वन का ही है, तो टीयर वन में सेक्शन बी है ही नहीं। तो इससे कंफ्यूज मत होना कि सेक्शन बी कहाँ गया, सेक्शन बी आपकी है नहीं, ये उनके लिए है जिनमें टीयर टू होगा, उनके लिए ये नियम एलिजिबल है, क्योंकि अपना टीयर टू है ही नहीं, केवल वन टीयर में होने वाला, ये भी स्पष्ट हो चुका है। एक और पॉइंट आपको डाउट में डाल रहा है कि फाइनल सिलेक्शन जो आपका होगा ना वो किस आधार पर होगा, तो वो इन्होंने बताया कि टीयर टू एग्जाम के आधार पर होगा। आप कहेंगे टीयर टू है ही नहीं, तो ये भी उनके लिए है जिनके लिए टीयर टू है, तो टीयर टू आपका नहीं होगा, वन टीयर, क्योंकि टीयर टू ये सेम इन्होंने, ये आप देखेंगे ना जो एज इट इज़ रिक्रूटमेंट जिसमें टीयर टू है, ये वाली अलग आई है, इसके साथ साथ उसका सेम इन्होंने चिपका दिया जिसमें टीयर टू है, तो मोड ऑफ सिलेक्शन में यहाँ पर आप नीचे देख पाएंगे।
ये सेम लाइन इन्होंने लिख दी है जिनके लिए टीयर टू है, तो इससे कंफ्यूज मत होना, आपका टीयर टू नहीं है तो टीयर वन के बेस पर ही आपका फाइनल सिलेक्शन होने वाला है। तो लगभग मेजर डाउट आपको यहाँ पर रिजर्वेशन का मैंने पहले ही बता दिया है, कोई दिक्कत नहीं। अब एस सी एस टी के लिए पाँच वर्ष की आयु में छूट है, ओबीसी के लिए तीन वर्ष की छूट है। जैसे कि अट्ठारह से सत्ताईस चाहिए ना, तो ओबीसी जो दिल्ली वाले हैं उनके लिए तीस वर्ष है भी चलेगा। अदर देन दिल्ली के ओबीसी है तो उनको सत्ताईस वर्ष के मध्य एज होनी चाहिए। एस सी एस टी किसी भी राज्य के हो तो आपके सत्ताईस प्लस पाँच का बेनिफिट मिल जाएगा, यानी बत्तीस साल के लिए भी आप एलिजिबल रहेंगे। तो ये आयु में छूट वाली हो गई। और एज गणना फॉर्म भरने की लास्ट डेट जो है वहाँ से की जाएगी, यानी सात फेब दो हज़ार चौबीस से होगी एज गणना या फिर एजुकेशन क्वालिफिकेशन, ये सात फेब से। अब देखो DSSSB के रिगार्डिंग जो ये एलडीसी की आई उसमें एग्जाम ऑफलाइन ऑनलाइन ऑनलाइन वाला क्लियर हो गया, ऑनलाइन ही होगा, किसी भी कंडीशन में ऑफलाइन नहीं जा रहा है। रिजर्वेशन मैंने आपको बता दिया, ओबीसी है आपका नहीं रहेगा, अदर स्टेट के लिए एलिजिबल आप ओबीसी यूआर में काउंट होंगे, यूआर से ही अप्लाई करना है यदि आप ओबीसी से हो, अन्य राज्यों से, दिल्ली के नहीं हो। और एससी एसटी किसी भी राज्य से हो आप अप्लाई कीजिएगा अपनी कैटेगरी से और सेंट्रल का बना लेना। कितने एग्जाम होंगे? केवल एक एग्जाम ही होगा, स्पष्ट रूप से दिया है, वन टीयर ही होगा, टीयर वन होगा। एग्जाम कहाँ पर होगा? तो एग्जाम होगा दिल्ली में। कहाँ पर होगा? केवल दिल्ली में ही एग्जाम होने वाला है, ये भी क्लियर है। पूरी नोटिफिकेशन देखा तो दे रखा था कि केवल आपका दिल्ली में एग्जाम होगा। प्रीवियस ईयर की Cut off यहाँ पर क्लियर कर देते हैं और टाइपिंग टेस्ट में कितने गुना पास होंगे वो दोनों ही क्लियर कर देते हैं। अब प्रीवियस ईयर की Cut off देखें सबसे पहले तो प्रीवियस ईयर कब, अप्रैल 2022 में DSSSB junior secretariat assistant यानी एलडीसी, शॉर्ट में बोले तो एलडीसी, इसका भी जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट एलडीसी ही होता है। चौवालीस ऑब्लिक ग्यारह जो Post Code का नाम है, ये अप्रैल 2022 में जो रिक्रूटमेंट आई थी दो सौ अठहत्तर पोस्ट थे इसमें जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट, बाकी टीचर वगैरह के बहुत सारे पोस्ट थे, पूरी बड़ी रिक्रूटमेंट थी। दो सौ अठहत्तर एलडीसी की पोस्ट थी। उस एलडीसी की पोस्ट की जो अप्रैल 2022 में तो ये एग्जाम हुआ था, दो सौ अठहत्तर पोस्ट पर एग्जाम हो गया था, ऑनलाइन एग्जाम हुआ था, पूरे अप्रैल में चला था। उस ऑनलाइन एग्जाम में टाइपिंग के लिए तीन हज़ार चार कैंडिडेट बुलाए गए थे, यानी दो सौ अठहत्तर का तीन हज़ार चार करेंगे तो दस पॉइंट आठ गुना अभ्यर्थी पास हुए थे टाइपिंग में। अब की बार भी टाइपिंग में दस के गुना के आसपास पास किए जाएंगे। अब की बार पोस्ट ज़्यादा है, ये ध्यान रखना। पिछली बार दो सौ अठहत्तर थी, अब की बार एलडीसी की केवल सोलह सौ बहत्तर है। और भी पोस्टें हैं जो एलडीसी की जैसी, वो भी आप एलिजिबल हो। और उस समय एग्जाम कितने का था तो 200 मार्क्स का था। तो टाइपिंग के बाद जैसे ही टाइपिंग हो गई उसके बाद जो फाइनल Cut off गई, यानी दो सौ अठहत्तर पोस्ट थी और दो सौ अठहत्तर टाइपिंग के बाद सेम एज it is दो सौ अठहत्तर कैंडिडेट जब बुलाए गए तो Cut off जो गई है आउट ऑफ 200 में से, अब की बार कंप्यूटर ऐड है लेकिन सवाल कम कर दिए सब्जेक्ट वाइज, तो वो है 200 ही, चेंज क्या है अब की बार कंप्यूटर ऐड है। पिछली बार का Syllabus सेम रहने वाला है, बाकी सब्जेक्ट का वो बता दूंगा मैं आपको क्या Syllabus था। तो यहाँ पर 200 में से 170 मार्क्स Cut off चली गई थी और यूआर की ओबीसी की एक सौ सैंतालीस मार्क्स गई थी 200 में से, ये 200 क्वेश्चंस में से। ईडब्ल्यूएस की एक सौ सैंतालीस मार्क्स गई थी, एससी के एक सौ तैंतालीस मार्क्स, एसटी के एक सौ उनतीस मार्क्स, स्पोर्ट्स के एक सौ चौदह हैं और ये हैंडीकैप्ड की है। तो इस टाइप से आप देखेंगे काफ़ी ज़्यादा Cut off गई है क्योंकि पोस्ट भी कम थी, ये ध्यान रखना है। सीबीटी एग्जाम्स हुआ है, अब की बार ऐसे भी बहुत ज़्यादा तो पोस्ट है नहीं, लेकिन इससे ज़्यादा तो Cut off कम ही रहेगी। अब यहाँ पर ये कुछ कैंडिडेट को वेट लिस्ट में भी डाला गया था, टोटल दो सौ अठहत्तर थी, तो ये दो सौ अठहत्तर का रिजल्ट नहीं है, उससे भी कम का रिजल्ट है, दो सौ पचहत्तर का है रिजल्ट। ये आप कहेंगे तीन ही तो कम है, तीन नहीं, दो सौ पचहत्तर, दो जो दो सौ अठहत्तर है ना उसमें एक्स सर्विस मैन हैंडीकेप्ट ये एक्सक्लूड था दो सौ अठहत्तर में, लेकिन इसमें इंक्लूड करके ये दो सौ पचहत्तर के आसपास है ये। उसके बाद उसमें कुछ कैंडिडेट हैं, सड़सठ कैंडिडेट की जो वेट लिस्ट निकाली थी सिक्सटी सेवन कैंडिडेट की, तो उन सड़सठ कैंडिडेट की वेट लिस्ट में ये Cut off डाउन हुई है, देख सकते हो। सिर्फ सड़सठ कैंडिडेट और इंक्लूड किए तो तीन तीन मार्क्स कम चली गई। और ईडब्ल्यूएस की एक सौ पैंतालीस चली गई, ओबीसी की एक सौ पैंतालीस चली गई, एससी की एक सौ चालीस, एसटी की एक सौ सत्ताईस। तो एक तरीके से ये फाइनल जो वेट लिस्ट आई थी और सभी पोस्ट के लिए जब निकल के आ गई स्टूडेंट की संख्या, तो उसमें ये Cut off थी आपके आउट ऑफ दो सौ में से एक सौ पचपन के आसपास Cut off थी। तो अब की बार भी लगभग ऐसा टारगेट करके ही आपको चलना पड़ेगा। तो ये ताज़ा है जिसका रिजल्ट अभी दो हज़ार तेईस में ही जारी हुआ, इसका रिजल्ट है दो हज़ार तेईस में आया, ध्यान रखना। और दो हज़ार बाईस में अप्रैल में एग्जाम हुआ था और इससे पहले भी एक एलडीसी की आई थी रिक्रूटमेंट दो हज़ार तेरह में आई थी। अब आप कहेंगे दो हज़ार तेरह वाली का क्या मकसद, लेकिन उसका एग्जाम दो हज़ार उन्नीस में हुआ था। दो हज़ार तेरह में तो आई थी, एग्जाम उन्नीस में हुआ और ये एग्जाम ऑफलाइन हुआ था उन्नीस में, ठीक है। दो हज़ार तेरह वाली का ऑफलाइन हुआ था एलडीसी का। Post Code थी उसमें इक्यावन तेरह, टोटल तीन सौ पैंतालीस पद थे और उसमें जब टाइपिंग के लिए बुलाए गए थे तो यहाँ पर सत्ताईस सौ बासठ कैंडिडेट स्किल टेस्ट के लिए शॉर्टलिस्ट किए गए थे, जिसमें से इक्कीस सौ इकतालीस ने एग्जाम दिया, बाकी ने नहीं दिया। उन इक्कीस सौ इकतालीस में से जो पैंतीस वर्ड पर मिनट टाइप कर पाए वो कैंडिडेट तेरह सौ सत्तासी है। इन तेरह सौ सत्तासी में से आगे सात सौ बीस कैंडिडेट का डाटा भेजा गया ई डोजियर के लिए, डोजियर के लिए यानी डॉक्यूमेंट के लिए सात सौ बीस कैंडिडेट का डाटा भेजा गया। तो उन सात सौ बीस कैंडिडेट की ये Cut off है। कितने की? सात सौ बीस कैंडिडेट की यहाँ पर आप Cut off देखेंगे। ये भी सेम दो सौ मार्क्स का पेपर था, उस समय कंप्यूटर नहीं था, तो उन दो सौ मार्क्स में से एक सौ तीस गई है। तो ये तीन सौ पैंतालीस, सॉरी, सात सौ बीस कैंडिडेट की Cut off है, एक सौ तीस गई है। ऊपर आपने Cut off देखी है वो लगभग दो सौ अठहत्तर के आसपास कैंडिडेट की Cut off थी, उसमें एक सौ पचपन के आसपास थी, यहाँ पर एक सौ तीस है। तो लग Cut off तो आपको एक सौ पचास प्लस टारगेट करके ही चलना पड़ेगा। सीबीटी एग्जाम में पोस्ट वही कम है, दो हज़ार से भी नीचे पोस्ट है और कितना कंपटीशन है एक तरीके से ओवरऑल इंडिया लेवल की रिक्रूटमेंट आप मान के चलो। और ओबीसी की एक सौ ग्यारह गई थी, एक सौ सत्रह एससी की गई थी, एसटी की चौहत्तर गई थी। तो ये पूरा नोटिफिकेशन का ही मैंने स्क्रीनशॉट है, तीन सौ पैंतालीस पदों पर थी, जिसमें सात सौ बीस कैंडिडेट को यहाँ पर आपके सामने ये डाटा दिख रहा है। तो Cut off एक तरीके से एक सौ पचपन प्लस का आपको टारगेट लेकर चलना पड़ेगा, उससे ज़्यादा ही एक सौ साठ के आसपास आपको फिलहाल टारगेट करना है, क्योंकि प्रीवियस डाटा यही कहता है। अब यहाँ पर सब्जेक्ट वाइज क्या क्या आपका Syllabus है, तो पिछले वाला सेम है, जैसे कि पहले जो एक एलडीसी की थी जिसमें एक सत्ताईस रिक्रूटमेंट की थी दो हज़ार उन्नीस में आई थी, उसका Syllabus देखते हैं।
तो उसमें ये चार सेक्शन था, चार नहीं पाँच, हिंदी इंग्लिश दोनों। अब यहाँ पर उसमें जीके का आप देख सकते हो, ये पूरा जीके में test will include questions related to history, polity, constitution, sport, art, culture, geography, economics, everyday science, scientific research, national international organisation, institution, यानी पूरा जीके इंक्लूड है। हिस्ट्री पॉलिटी आ गई पूरी, जियोग्राफी पूरी आ गई, आर्ट कल्चर आ गया, स्पोर्ट कॉन्स्टिट्यूशन आ गया, साइंस आ गई, इकोनॉमिक्स आ गई, साइंस का पूरा है और सारा जीके इंक्लूड है। बाकी यहाँ पर जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग एबिलिटी में क्या होगा, तो इसमें जनरल इंटेलिजेंस जो रीजनिंग वर्बल और नॉन वर्बल दोनों टाइप की हैं, जिसमें आपके क्वेश्चंस हैं, एनालॉजीज है, सिमिलरिटीज़ है, स्पेस विजुअलाइजेशन है, problem solving, analysis, judgement, decision making, visual, ये सारी रीजनिंग इसमें इंक्लूड है। और जो यहाँ पर न्यूमेरिकल एबिलिटी है उसमें द टेस्ट अर्थमेटिकल और न्यूमेरिकल एबिलिटी कवर करेगी, आपके नंबर सिस्टम को कवर करेगी। इसमें आपके सिंप्लीफिकेशन है, डेसिमल, डाटा इंटरप्रेशन है, फ्रैक्शंस है, LCM, HCF, ratio proportion, percentage, average, profit loss, discount, simple and compound interest है, mensuration, time work, time distance, table, तो टेबल्स एंड ग्राफ्स, तो यहाँ पर मेंसुरेशन भी है। तो एक तरीके से ये आपके ज़्यादा एडवांस मैथ नहीं है, न्यूमेरिकल एबिलिटी और अर्थमेटिकल आपके हो चुकी है। हिंदी लैंग्वेज और इंग्लिश में आपके क्या आएंगे, तो यहाँ पर आप देखेंगे आपका टेस्ट किया जाएगा कॉम्प्रिहेंशन, समझ कैसी है आपकी हिंदी इंग्लिश लैंग्वेज की, तो यहाँ पर वोकेब पे सवाल रहेंगे, ग्रामर पर रहेंगे, सेंटेंस स्ट्रक्चर है, सिनोनिम्स एंटोनिम्स है, करेक्ट यूजेस है इसका, तो ये सब कुछ कवर होगा, ग्रामर होगी हिंदी इंग्लिश की एक तरीके से। तो ये पिछला मैंने आपको Syllabus बता दिया, आपकी बार ऐसे स्पष्ट नहीं दे रखा था। बाकी आप ये एलडीसी की 2021 की नोटिफिकेशन का देख सकते हो, सेम Syllabus था, 19 वाला same history polity same repeat किया, जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग का वर्बल नॉन नॉन वर्बल दोनों ही। उसके बाद मैथ्स का भी आप देख सकते हैं सेम, हिंदी का इंग्लिश का इन्होंने अलग कंप्रीहेंशन दे दिया। जैसे हिंदी का देखेंगे दे तो सेम रखा, vocabulary, grammar, sentence structure, synonym, antonyms, correct uses, same language, कोई दिक्कत नहीं। तो यही आपका Syllabus है। बाकी एग्जाम ऑनलाइन होगा, कौन सी एजेंसी कराएगी तो इस पर यहाँ पर फाइनल वर्डिक्ट नहीं बता सकते, क्योंकि अभी इन्होंने एजेंसी और चेंज करने की मई में इन्होंने बिडिंग लगाई थी, उसका भी रिजल्ट सामने निकल के नहीं आया कि कौन सी एजेंसी इनका एग्जाम कराएगी। मई में इनका नया बिड्स आया था, नई एग्जाम कंडक्टिंग एजेंसी है, उसको हायर करने के रिगार्डिंग। उससे पहले टीसीएस तो नहीं थी, इनकी अलग ही एजेंसी थी, तो उसमें अब की बार एजेंसी हो सकता है टीसीएस आ जाए तो कोई पता नहीं है। तो लेटेस्ट एग्जाम जो भी चल रहे हैं उसका आपको थोड़ा ध्यान में रखते हुए तैयारी करनी है। एसएससी वगैरह के उनके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस वगैरह लगाते हुए प्रैक्टिस करते हुए आप तैयारी करेंगे तो वो सब कुछ आपको लेटेस्ट पैटर्न पर टेस्ट बुक पर मिल जाएगा। न्यू कैंडिडेट जो टेस्ट बुक की मॉक टेस्ट सीरीज लेना चाहते हो, अभी 2024 के पूरे साल की एक साथ ही मिल जाएगी टीटीजे के कूपन कोड से। ऑफर चल रहा तीन सौ चौदह रुपये में, इससे प्राइस आगे बढ़ने वाली है, तो ध्यान रखना आने वाले एक दो दिन प्राइस बढ़ जाएगी जैसे न्यू ईयर आए, न्यू ईयर आ जाएगा, तो इससे पहले लाभ उठा सकते हो टीटीजे के कूपन कोड से। टेस्ट बुक ऐप में जाना है, पास प्रो वाले सेक्शन में जाना है और अप्लाई कोड में टीटीजे के कर देना है, वहाँ से ये पास आप ले लेंगे। तो एक साल की वैलिडिटी में सारे एग्जाम्स के लिए आपके एलिजिबल हो जाएंगे। पास प्रो में प्रीवियस ईयर के टेस्ट वगैरह सारा कुछ आ जाएगा। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नए वीडियो में। Bye bye.